हेलो दोस्तों, जय हिंद। मैं Nandlal Vishwakarma, Nandlal study research centre में फिर से आपका स्वागत करता हूं। श्रीमान, जैसे कि आप सभी जानते हैं, आज का अपना जो भर्ती के बारे में हम बात करेंगे वो रहेगा इंडियन पोस्ट ऑफ डिपार्टमेंट की तरफ से एक पोस्ट निकाली गई है जो gramin dak sevak के रूप में है, जिसे हम gds के रूप में जानते हैं। ठीक है, 2022 में भर्ती निकल के आई है। टोटल पोस्ट काफी अच्छी वैकेंसी है जो कि अड़तीस हजार नौ सौ छब्बीस टोटल पोस्ट है। क्लियर हुआ? ये वैकेंसी क्या हुआ, मेरिट बेस पे होगा। डायरेक्ट हम क्या करेंगे, पेपर ऊपर कुछ नहीं होगा, डायरेक्ट हाई स्कूल के मेरिट के अकॉर्डिंग भर्ती होगी। क्लियर हुआ? तो इसमें हम सारा डाउट करेंगे। बहुत से कैंडिडेट को ये भी रहेगा, सर मेरे पास दसवीं में साठ परसेंट है, सत्तर परसेंट है, अस्सी परसेंट है, क्या मैं इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता हूँ, इस मेरिट में आ जाऊंगा? सारा ही डाउट को क्लियर करेंगे। अब मैं यूपी बिहार से हूँ, अन्य राज्य से हूँ, क्या मैं फॉर्म को भर सकता हूँ? ठीक है, मैं बारह हूँ, आईटीआई हूँ, डिप्लोमा हूँ, एनसीसी या फिर कंप्यूटर सर्टिफिकेट है मेरे पास, तो इसका कितना छूट मिलेगा इस भर्ती में? ठीक, एक राज्य के अलावा दूसरे राज्य भी, भी हम भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं। ठीक है, मैं सीबीएसई से हूं या फिर कोरोना के समय का या अपना हाई स्कूल पास हूं, तो क्या मैं इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता हूं? किसी से ये भी समझ लेंगे। ये तो समझना ही है, मैं अप्लाई डेट क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, एज क्राइटेरिया कितनी होने वाली है और इसका सिलेक्शन प्रोसेस ये तो समझते ही है। और साथ साथ में जॉब प्रोफाइल, जैसे कि ब्रांच पोस्ट मास्टर का वैकेंसी है। क्लियर हुआ? तीन पोस्ट है, जैसे कि असिस्टेंट ब्रांच मास्टर और एक डाक सेवक। तीन की जो जॉब प्रोफाइल है, इन्हें क्या करना पड़ेगा, ये सारा अपना पूरी लास्ट तक वीडियो देगा, काफी हेल्पफुल होने वाला है अगर आप gramin dak sevak के रूप में भर्ती बनना चाहते हो तो। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। ध्यान तो ये दोस्तों, टोटल पोस्ट की मैं बात करूं, यहाँ पे टोटल पोस्ट यहाँ पे निकल के जो आई है अड़तीस हजार नौ सौ छब्बीस टोटल पोस्ट रहने वाला है। क्लियर हुआ? जो अप्लाई डेट की मैं बात करूं कब से शुरू हो गया, दो पांच यानी कि दो मई 2022 से स्टार्ट हो जाएगा और लास्ट जो रहने वाला है पांच जून दो हजार बाईस, पांच छह दो हजार बाईस। क्लियर हुआ? चलिए दोस्तों, फॉर्म फीस की मैं बात करूं, इसमें कितने फीस रहने वाले हैं, तो जनरल कैंडिडेट के लिए, जनरल और ओबीसी अगर आप कैंडिडेट हो तो आपके लिए सौ रुपये फीस रहेगा अप्लाई करने का। क्लियर हुआ? और वहीं आप एससी हो या फिर एसटी कैंडिडेट हो या फिर पीएच फिजिकल हैंडीकैप दिव्यांग कैटेगरी को, तो आपके लिए फीस शून्य रुपया रहेगा। और ऑल कैटेगरी जो फीमेल है, चाहे जनरल हो या ओबीसी हो या एससी, अगर फीमेल हो ऑल कैटेगरी का, तो उनके लिए फीस शून्य रुपया रहने वाले है, नील होने वाला है। क्लियर हुआ? चलिए अब देखते हैं दोस्तों, ये काफी अच्छी बात करती है। इसमें काफी अच्छी बात यह है, इसमें जो एज की क्राइटेरिया है, उम्र की क्राइटेरिया है जो इसमें है अट्ठारह से चालीस, यानी कि एज की क्राइटेरिया जो कितनी रहने वाली है अट्ठारह से चालीस। आपको अगर आप जनरल कैंडिडेट हो तो जनरल कैंडिडेट के लिए नॉर्मल 18 से 40 तक है, लेकिन ओबीसी कैंडिडेट अगर आप हो तो ओबीसी के लिए तीन साल का छूट है, और यही एससी कैंडिडेट हो आप तो एससी कैंडिडेट के लिए पांच साल का छूट है। क्लियर हो? अब जो आयु की गणना की जाएगी, वो एज की गणना जो की जाएगी आपका ये रहेगा एज कौन, पांच छह दो हजार बाईस, यानी कि पांच छह दो हजार बाईस तक वही जो फॉर्म लास्ट डेट है, फॉर्म के लास्ट डेट तक आपको मिनिमम अट्ठारह वर्ष हो जाना चाहिए। अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो पांच छह दो हजार बाईस पर चालीस से ज्यादा नहीं होना चाहिए। वही ओबीसी कैंडिडेट है तो भाई चालीस तीन तैंतालीस कर लो आप। क्लियर हुआ? एस सी एस टी है तो चालीस पाँच पैंतालीस तक लास्ट अपना फॉर्म मतलब पाँच छह दो हजार बाईस तक होनी चाहिए, उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। क्लियर हुआ? डेट ऑफ बर्थ में कोई दिक्कत हो कमेंट कीजिएगा। चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं आगे योग्यता एलिजिबिलिटी के बारे में। एलिजिबिलिटी जो इसकी मैं बात करूं दोस्तों, 10वीं पास तो होना ही चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ विथ कौन, मैथ एंड इंग्लिश, यानी कि 10वीं पास आपको मैथ और इंग्लिश के साथ होनी चाहिए तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। अब बहुत से कैंडिडेट ये भी करेंगे सर मेरा हाई स्कूल में संस्कृत था, ठीक है, या फिर हाई स्कूल में सर मेरा इंग्लिश नहीं था, मैथ नहीं था, तो क्या मैं सर मेरा हाई स्कूल में आर्ट था, क्या मैं फॉर्म को फिलअप कर सकता हूँ? तो देखिए दोस्तों यहाँ पे सिंपल लिख दिया है कि 10वीं पास के साथ आपको इसमें मैथ, मतलब 10वीं में आपको मैथ सब्जेक्ट अनिवार्य होना चाहिए और इंग्लिश सब्जेक्ट अनिवार्य होना चाहिए। चलिए अब उम्मीद करता हूँ समझ में आएगा। अब देखते हैं यहाँ पे इसके साथ एलिजिबिलिटी में दूसरा ऑप्शन ये दे रखा है कि लोकल लैंग्वेज, आप जहां से भी फॉर्म फिलअप कियोगे तो वहां का लोकल लैंग्वेज और साइकिलिंग आनी चाहिए, साइकिल करना, साइकिलिंग चलाना आना चाहिए। मैं एक बार आपको क्लियर कर दूं, लोकल लैंग्वेज मतलब जैसे कि आप यूपी से हो, क्लियर हुआ, आप साउथ में कहीं दूसरी जगह फॉर्म करना चाहो, आंध्र प्रदेश में भर दो, तो वहां ज्यादा तमिल, तेलुगु वगैरह, कन्नड़ वगैरह चलता है, तो वहां के अगर आपको भाषा, आपको लोकल लैंग्वेज पता है तो आप वहां फॉर्म फिलअप कर सकते हो। क्लियर हो, ये मैं आगे भी कमेंट में बताऊंगा, आप थोड़ा ये समझ लीजिएगा। मतलब आप जैसे यूपी को, ठीक है, आप कहीं दूसरे महाराष्ट्र में गए, महाराष्ट्र की लोकल भाषा आपको, चूंकि आपको पता है ग्रामीण डाक सेवा, आपको जब भी जॉब प्रोफाइल होगा, जॉब लोकेशन होगा, वो ग्रामीण क्षेत्र में ही, ग्राम पंचायत क्षेत्र में ही होगा, तो आपको वहां का लोकल भाषा आना चाहिए। अगर आ रहा है तो आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। तो इसमें सिंपल सिंपल यही दिया है कि लोकल लैंग्वेज के साथ आपको साइकिल चलाना आता है। अगर साइकिल, बहुत से कैंडिडेट ऐसे भी होंगे जो साइकिल चलाना नहीं आता, अगर साइकिल नहीं चलाना तो स्कूटी या फिर मोटरसाइकिल वगैरह, मोटर वाहन अगर आपको चलाना आता है तो भी इस फॉर्म को अप्लाई करना, मतलब उसके कहने मतलब साइकिल चलाना आना चाहिए पहले। क्लियर हो? चलिए सिलेक्शन प्रोसेस का क्या रहेगा, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। सिलेक्शन प्रोसेस जो चयन प्रक्रिया हम बोलते हैं, इसमें सबसे पहले मेरिट लिस्ट लगेगा, जो क्या लगेगा, हाई स्कूल के मार्कशीट के अकॉर्डिंग होगा। चाहे आपके पास इंटरव्यू फॉर्म में कर तो उससे कोई मतलब नहीं है, आपको सिंपल बोल दिया एलिजिबिलिटी क्या रहेगा, हाई स्कूल, तो हाई स्कूल के मेरिट बेस पे आपका क्या होगा, इसका मेरिट बनेगा। उसके बाद से क्या हुआ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा। लास्ट में मैं आपको बता दूं ये भर्ती कंप्लीट कर दी जाएगी 15 नवंबर 2022 तक, बिल्कुल फाइनल एकदम सिलेक्शन उसे करके पूरी इस भर्ती को आपको डाक सेवक के रूप में क्या कर दिया जाएगा, पोस्टेड कर दिया जाएगा 15 नवंबर 2022 तक। क्लियर हुआ? अब देखिए इसमें यहाँ मैंने लोग लिखा है नो एग्जाम डायरेक्ट होगी भर्ती, यानी कि मैं आपको बता ही दिया कि ये मेरिट लिस्ट पे होगा। सबसे पहले हाई स्कूल में मेरिट जितने अकॉर्डिंग होगा उसके हिसाब, अब हिसाब से आप बोलोगे सर 70% ही है, तो ये सारा हम बताएंगे आपको, आगे बने रहिएगा। तो मेरिट होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, लास्ट में आपको फाइनल सिलेक्शन। इसमें क्या होगा, पेपर नहीं होगा, डायरेक्ट मेरिट बेस पे होगी। चलिए दोस्तों ध्यान दीजिएगा, अब हम बात करते थे थोड़ा सा जो इसकी पोस्ट है, कौन कौन सी पोस्ट है, मैं आपको बता दूं। एक है post branch post master BPM जिसको बोलते हैं, और यही है एक असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर, और तीसरा है डाक सेवक के रूप में। इनकी जॉब प्रोफाइल के बारे में थोड़ा देख लेते हैं क्या क्या काम करना पड़ेगा। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, जो post branch post master BPM जिसको बोलते हैं, उनको सबसे पहले जैसे कि डाकघरों के लेन देन, चाहे ऑनलाइन से हो या फिर ऑफलाइन के माध्यम से हो, इनका क्या आपको क्या करना पड़ेगा, उसमें काम करना पड़ेगा। ध्यान दीजिए दोस्तों। दूसरा मैं बात करूं, डाक उत्पादों एवं सेवाओं का वितरण, डाक के द्वारा जितने उत्पादक हैं या डाक डाकघर के द्वारा जितने भी इनकी सेवाएं हैं लेन देन का, उनकी सारा का वितरण उनका करना पड़ेगा। किसके द्वारा, अगर ब्रांच पोस्ट मास्टर में फॉर्म अप्लाई कर रहे हो तो। क्लियर हुआ? चलिए अब देखते हैं यहाँ पे असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर की एबीपीपीएम जिसको हम बोलते हैं। और एक बात और बता दूं मैं, ये जो असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर है, ये पोस्ट मास्टर के एक क्या है, एक सहायक ही है, और और ये असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर के सहायक कौन होते हैं? डाक सेवक। तो ऐसे ही होता है अलग अलग। इनका कार्य देख लीजिएगा, डाक टिकटों एवं स्टेशनरी का बिक्री करना। डाक टिकट मतलब आप समझते हैं, जब पहले ऑफलाइन कोई भी फार्म भरा जाता था तो उसमें डाक टिकट चिपकाया जाता है, जैसे कि एक रुपये, दो रुपये, बीस रुपये, ऐसे ऐसे करके। तो वही वाला डाक टिकट में बात कर रहा हूँ, स्टेशनरी का भी चस्पा वाला। तो उनका जो बिक्री करना होता है वो किसका होता है? ABBP assistant branch post master का। क्लियर हुआ। व्यापार के लिए मेलों का आयोजन, घर घर जाके प्रचार करना। कभी कभी आप देखते होंगे डाक पोस्ट एक डाकघर वाला एक बोनर लग जाता है और प्रचार प्रसार कर दे, कोई जैसे सरकार द्वारा योजना लॉन्च की, कोई भी ऐसी है तो उनको प्रचार प्रसार करना पड़ सकता है अगर सरकार लॉन्च कर सकती है तो। अब डाक सेवक की बात सुन लीजिएगा। डाक सेवक का जितने भी डाक कार्यालय होंगे या फिर व्यापार कार्यालय में, उनमें जो डाक सेवक का कार्य आपको करना पड़ सकता है, ठीक है, चिट्ठियां लाना, लेन देन करना पड़ सकता है, रेलवे मेल की कार्यालयों की छटाई करने के, रेलवे के द्वारा जितने भी मेल आते हैं, जैसे डाकिया रेलवे स्टेशन में आप देखे होंगे बड़े बड़े गत्ते में आते हैं पूरे मेल डाकिया का, उन सभी कार्यालयों के क्या कर दिए उसमें काम को छटाई की की जा सकती है आपको, कौन सा, डाक सेवक के रूप में। चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं इंपोर्टेंट बातें। इंपोर्टेंट बातें क्या है, वो रहेगा अपना कमेंट की तरफ। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, इसमें पहले ये देखे सर मेरे पास दसवीं पास है, मैं साठ परसेंट हूँ या फिर सत्तर परसेंट अस्सी परसेंट अंक है, मेरा फॉर्म अप्लाई कर सकता हूँ नहीं? देखिए आप बिल्कुल भर सकते हैं। आपको डिपेंडेंट ये करता है कि इस फॉर्म में कितने मेरिट तक, हाई लेवल तक का या फिर लो लेवल तक का कैंडिडेट फॉर्म फिलअप किए हो। अगर आप पहले ही घबरा जाओगे उसमें दिक्कत क्या है, सौ रुपये फीस लग रहे हैं। अगर आप सोच रहे हो कि सौ रुपये फीस के चलते मैं इस फॉर्म को ना भरूं तो फिर भर्ती देखना आप छोड़ दो, क्योंकि सौ से डेढ़ सौ दो सौ रुपये तो भाई भर्ती देखना लगाना ही पड़ेगा, फिर इतना तो इतना तो सहना ही पड़ेगा। अब मैं बात करता हूँ यहीं पे मेरिट की बात करूँ दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, मेरिट में ये डिपेंड यही करता है, मैं बार बार यही कहता हूं, मेरिट में यही डिपेंड करता है कि इस फॉर्म में कितने हाई लेवल तक का कैंडिडेट, क्या पता सत्तर लेवल तक का ही भरे हो, क्या पता नाइन्टी लेवल तक का ही भरे हो, तो नाइन्टी लेवल तक सिंपल सी जाएगी भाई। तो आप सिक्सटी परसेंट है, सेवेंटी परसेंट है, कोई बात नहीं, फॉर्म को फिलअप कर देना, ठीक है, कोई बात नहीं। सौ से डेढ़ सौ दो सौ रुपये नुकसान होंगे और क्या, कोई बात नहीं। इसके अलावा भाई जो रणनीति है, सिलेक्शन प्रोसेस है, उसके हिसाब से तैयारी भी तो रहोगे, इसका माइंडली प्रिपरेशन अलग से थोड़ा बना भी तो रहेगा, भाई हमने फॉर्म फिलअप किया हो उसके लिए रेडी भी तो रहो। फॉर्म ही जब नहीं फिलअप करो तो इसके रेडी क्या रहोगे। तो आपको ये मायने नहीं रखना आप सत्तर परसेंट हो या अस्सी परसेंट हो, आप फिलअप को फर्क कर देना। लेकिन हमें भी ये लग रहा है जब मेरिट बेस है तो लेवल तो हाई जाएगा ही, ठीक है, हाई जाएगा ही। तो हमें आप कमेंट करके ये बताना कि मेरिट बेस पे होना चाहिए या फिर एग्जाम पे होना चाहिए, ठीक है। मुझे तो कुछ डाउट ही लग रहा है, चलो कोई बात नहीं, आप ये आपके ऊपर है। देखिए दोस्तों दूसरा मैं कमेंट बात कर रहा हूँ, मैं यूपी से हूँ या एमपी से हूँ या बिहार अन्य राज्य से हूँ, क्या मैं इस फॉर्म को फिलअप कर सकता हूँ? बिल्कुल आप फर्क कर सकते हैं, लेकिन इसमें क्या है, ऑल इंडिया के लिए ये फॉर्म ऑल इंडिया के लिए, चाहे यूपी से हो, मध्य प्रदेश से हो, यूपी से हो, बिहार से हो, ठीक है, अदर स्टेट हो, सब स्टेट के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बहुत से कैंडिडेट को ये मैसेज आने का वो मैं समझ सकता हूँ। तीसरा क्या है, मैं बारह से हूँ या बारहवीं पास हूँ या आईटीआई हूँ, डिप्लोमा हूँ, एनसीसी हूँ, कितना छूट मिलेगा सर? देखिए दोस्तों ध्यान दीजिए, इसमें सिंपल सिंपल पहली बात कर ली गई, इसकी जो एलिजिबिलिटी जो क्वालिफिकेशन रहेगी वो क्या रहेगा, दस पास रहेगा। आप भले ही आईटीआई हो या फिर बारह पास हो या फिर डिप्लोमा एनसीसी हो, कोई छूट नहीं मिलेगा। हालांकि आप क्वालिफिकेशन में ऐड कर सकते हो, ताकि आने वाले भविष्य में आपको क्या करें, प्रमोशन के टाइम अगर आपको बात है तो प्रमोट की जा सकती है, लेकिन इसमें ऐसा कोई छूट भी बात नहीं है।
आप इसको बिल्कुल डाउट क्लियर कर लेना। क्लियर हुआ? चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं चौथा नंबर, इसमें क्या है, क्या एक राज्य के अलावा दूसरे राज्य भी भर सकते हैं? बिल्कुल भर सकते हैं आप, लेकिन इसमें क्या है, आप जैसे यूपी से हैं तो बिहार में नहीं भर सकते, ठीक है, आप यूपी से हैं तो बिहार में भरो तो यूपी वाला छूट जाएगा। फिर अगर आप मध्य प्रदेश हो, राजस्थान में भरना चाहते हो तो राजस्थान में भरो, लेकिन मध्य प्रदेश से आप नहीं भर सकते। यानी कि किसी एक स्टेट से ही आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। क्लियर हुआ? किसी भी एक स्टेट से ही फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हो, कहने का मतलब मेरा ये है। क्लियर हुआ? चलिए दोस्तों, मैं सीबीएसई बोर्ड से हूँ। क्लियर हुआ? बहुत ज्यादा डाउट हुए हैं, मैं सीबीएसई बोर्ड से हूँ या फिर स्टेट बोर्ड से हूँ, सीजीपी है मेरा अंक में, ठीक है, या फिर कोरोना के समय पास किया हूँ, या मैं अप्लाई कर सकता हूँ? बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते, क्यों नहीं अप्लाई कर सकते, ठीक है, कोई डाउट नहीं, आप आराम से अप्लाई कर, आपका अंक जो अलग हुआ उसके अकॉर्डिंग मेरिट बनाई जाएगी। ऐसा नहीं कि आप स्टेट बोर्ड अलग हो, सीबीएसई का अलग है, सीजीपीए में अंक आता है मेरा, ऐसा कोई बात नहीं, बिल्कुल आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, उनका मेरिट अलग के हिसाब से बनाया जाएगा, उसके बाद से तब आपका सिलेक्शन होगा। क्लियर हुआ? तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और इसके बाद से भी हम आगे भी देख लेंगे, आप कमेंट करेंगे तो इसका कट ऑफ कितना होता है, प्रीवियस इसका मेरिट कितनी गई, ये सारा वीडियो बनेगा नेक्स्ट वीडियो में। क्लियर हुआ? वीडियो अच्छा लगा लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ओके, जय हिंद, वंदे मातरम।